जय श्री राम प्यारे भक्तों, यह एक चीज़ सबको दिखाई नहीं देती, जिसे दिखाई दे गई समझो उस पर प्रभु की अपार दया है। प्यारे भक्तों, कौन सी वो चीज़ है, जानने के लिए अंत तक बने रहिएगा, एक एक शब्द को ध्यान से सुनिएगा। और हमारा दूसरा चैनल है ज्ञानदूत, उसकी वीडियोस देखना चाहते हो तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी आपको। प्यारे भक्तों, जिस चेतन को हम लोग चेतन समझते हैं, वह चेतन भी वास्तव में परमात्मा का स्वरूप नहीं है। उससे भी परमात्मा का स्वरूप अत्यंत विलक्षण है। इसलिए भगवान ने गीता में कहा है, अध्याय तेरह के श्लोक नंबर सत्रह में, वह ब्रह्म ज्योतियों का भी ज्योति एवं माया से अत्यंत प्रिय कहा जाता है। वह परमात्मा का बोध स्वरूप जानने के योग्य एवं तत्व ज्ञान से प्राप्त करने वाला है और सबके हृदय में विशेष रूप से स्थित है। नेत्र आदि ज्ञानेंद्रियों के द्वारा जो ज्योतियाँ प्रतीत होती हैं, इनसे तो बुद्धि के द्वारा समझ में आने वाली ज्योतियाँ विलक्षण हैं। अर्थात प्रकाश आदि की अपेक्षा विवेक और ज्ञान श्रेष्ठ है और उससे भी विलक्षण वह है जो चेतन आत्मा के द्वारा चिन्मय वस्तु समझ में आती है। क्योंकि बुद्धि नेत्र और नेत्रों के विषय को जानती है, पर नेत्र बुद्धि या बुद्धि के विषय को नहीं समझ सकती। इसी प्रकार आत्मा बुद्धि और बुद्धि के विषय को जानता है, पर बुद्धि आत्मा को नहीं जान सकती। यद्यपि आत्मा भी जो अपने स्वरूप को जानता है, वह शुद्ध एवं सूक्ष्म हुई बुद्धि के द्वारा जानता है। कठोप उपनिषद में कहा है प्यारे भक्तों कि संपूर्ण भूतों के हृदय में छुपा हुआ यह आत्मा सबको दिखाई नहीं देता, सबको प्रतीत नहीं होता, परंतु यह सूक्ष्म बुद्धि वाले महात्मा पुरुषों से तीक्ष्ण और सूक्ष्म बुद्धि के द्वारा ही देखा जाता है और उन महात्मा पुरुषों के ऊपर, उन भक्तों के ऊपर प्रभु की अपार दया होती है प्यारे भक्तों। किंतु बुद्धि के द्वारा भी जो आत्मा का स्वरूप जानने में आता है, वह बुद्धि विशिष्ट परमात्मा का स्वरूप है। केवल निर्विशेष स्वरूप तो उससे भी विलक्षण है, जो किसी प्रकार बुद्धि के द्वारा जाना नहीं जा सकता।
कि जिससे इन सबको जाना जाता है उसको कैसे जाना जाए। वह ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, आत्मा है, अग्रह है, ग्रहण नहीं किया जा सकता, ऐश्वर्य है, घिसता नहीं है, असंग है, आसक्त नहीं होता, असीत है, व्यथा को प्राप्त नहीं होता, उसका विनाश नहीं होता। अरे उस जानने वाले को किसके द्वारा जाना जाए? प्यारे भक्तों, इस आत्मा को, आत्मा क्या है? आत्मा सो परमात्मा, आत्मा परमात्मा का ही छोटा रूप है, उसी का अंश है। तो ये है तो सबके अंदर, लेकिन इसको देख कोई पाता है, और जिसने इसको जान लिया, जिसने इसको देख लिया, उसने परमात्मा को जान लिया, उसने परमात्मा को प्राप्त कर लिया। और ये सब उसकी अपार कृपा से होता है। लेकिन कृपा वो जब करेगा जब आप उससे जुड़ेंगे, उसकी भक्ति करेंगे और अपने अंदर उतरेंगे। अंदर उतरने का बहुत ही सरल हमने आपको तरीका बताया है। श्वासों का जप कीजिए, क्योंकि श्वास ही एक ऐसी वस्तु है जो अंदर जाती है। तो जो अंदर जाती है उसी के द्वारा हम अंदर जा सकते हैं। और जब ये श्वास जप आपके अंदर लय हो जाएगा तो फिर आप ध्यान कर पाओगे उसका। पहले उससे अंदर उतरिए, अंदर उतर के फिर उसका दर्शन करना है आपको, ठीक है। तो आप किसी भी श्रेणी के साधक हो, अपने जप को छोड़े नहीं, निरंतरता से लगे रहे तो आगे की सीढ़ी आपको अपने आप मिलेगी। तो प्यारे भक्तों, अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम प्यारे भक्तों।